सब। दोस्तों, ब्लैकमेलिंग चाहे जैसे भी की गई हो, ये जबरदस्ती का एक तरीका है जिसमें किसी एक व्यक्ति या कई लोगों या महिलाओं को उनके बारे में पूरी तरह से सही या गलत जानकारी जारी करने या प्रसारित करने की धमकी दी जाती है और पीड़ित को तब तक डराया और धमकाया जाता है जब तक कि उनकी स्पेसिफिक डिमांड पूरी नहीं हो जाती। जनरली ये ऐसी जानकारी होती है जिसे आम जनता के बजाय केवल रिश्तेदार या सहयोगियों के साथ ही शेयर किया जाता है। इसमें पीड़ित या पीड़िता के किसी करीबी को फिजिकल, मेंटली या इमोशनली नुकसान पहुंचाने के साथ साथ आपराधिक मुकदमा चलाने की धमकी देना भी शामिल हो सकता है। ब्लैकमेलिंग आमतौर पर किसी प्रकार के पर्सनल गेन के लिए, पावर, पैसा या प्रॉपर्टी पाने के लिए की जाती है। आजकल डिजिटल युग है, हमारी सारी अच्छाइयाँ, बुराइयाँ, पारिवारिक और व्यक्तिगत जानकारी हमारे मोबाइल में रहती है। किसी को मैसेज भेजना है, व्हाट्सअप कर दिया, प्रॉपर्टी के लिए कागज भेजने हैं, online भेज दिए, सोशल मीडिया पर अपने सभी रिश्तेदारों और नज़दीक वाले लोगों के साथ फोटो शेयर करते रहते हैं, न्यूज़ पढ़ना, अच्छा बुरा देखना, कुल मिलाकर तकरीबन सब कुछ online होने लगा है। कभी भी देखना, ऑफलाइन रहने वाला कोई भी व्यक्ति ब्लैकमेलिंग का शिकार बहुत कम होगा। अब इतनी सारी इंफॉर्मेशन online एक्सचेंज होती है कि कहीं ना कहीं कोई सेंसिटिव डेटा लीक हो ही जाता है, जो कि कई बार बेहद खतरनाक रूप ले लेता है। इतने हैकर, फ्रॉड और ब्लैकमेलर बैठे हैं online कि सरकारी एजेंसियां भी इनके आगे बेबस हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि साइबर क्राइम के इस झोल में आपकी सोच से भी ज्यादा लोग प्रभावित हो रहे हैं। भारत बहुत बड़ा देश है और आपकी सोच से कई गुना ज्यादा लोग ऐसे हैं जिन्हें कभी ना कभी ब्लैकमेलिंग का सामना करना पड़ा है। बहुत सारे लोग इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी करते हैं और खुद को इस दलदल से बाहर खींच लेते हैं, लेकिन दूसरी तरफ कुछ लोग इसके बारे में कोई शिकायत नहीं करते और चुपचाप blackmail करने वाले को जो चाहिए वो उसे देते रहते हैं, जिसके कारण blackmail करने वाले लोगों का हौसला और ज़्यादा बुलंद हो जाता है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। जब भी आपको कोई blackmail करके परेशान करने की कोशिश करे तो आपको तुरंत पुलिस अधिकारियों की मदद लेनी चाहिए। आइए सबसे पहले जानते हैं कि blackmail करने का कानूनी भाषा में क्या मतलब होता है। कानून की नज़र में कब माना जाता है कि एक व्यक्ति द्वारा किसी दूसरे व्यक्ति को blackmail किया गया है, और साथ ही ये भी जानेंगे कि blackmail करने की सजा क्या है, blackmail हेल्पलाइन जो इंडिया में इशू की गई है वो क्या है, ब्लैकमेलिंग में लगने वाले सेक्शंस कौन से कौन से हैं, यानी किन किन धाराओं के तहत कार्रवाई की जा सकती है। सबसे पहले बात करते हैं कि कानून की नज़र में blackmail की डेफिनेशन क्या है। कानूनन ब्लैकमेलिंग किसी को आपराधिक धमकी देना है, यानी ब्लैकमेलिंग को क्रिमिनल थ्रेट का ही एक रूप समझा गया है। जब एक व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को किसी मीडिया जैसे फोटो या वीडियो की मदद से कुछ अनुचित काम करने के लिए मजबूर करता है या कुछ कीमती सामान या पैसे देने के लिए मजबूर करता है तो इसे blackmail करना समझा जाता है। Blackmail करने वाले व्यक्ति की मांग कुछ भी हो सकती है, जैसे पैसा, कीमती सामान या पावर, प्रॉपर्टी या कोई पर्सनल कुछ कुछ भी हो सकता है। अगर कोई भी व्यक्ति किसी मीडिया जैसे फोटो या वीडियो को दिखाकर आपकी इज्जत या संपत्ति को नुकसान पहुंचाने के लिए आपको blackmail कर रहा है तो आपको सबसे पहले अपने एरिया के पुलिस स्टेशन में जाकर वहां कंप्लेंट करनी चाहिए आपको। और अगर आप पुलिस अधिकारियों के पास अपनी कंप्लेंट लिखवा चुके हैं लेकिन उनकी तरफ से आपको कोई खास रिस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है या वो आपके केस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, तो आप आईपीसी या भारतीय दंड संहिता के सेक्शन 503 के तहत भी कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं। इसके अलावा blackmail हेल्पलाइन भारत सरकार द्वारा पीड़ितों के लिए निकाला गया एक ऐसा हेल्पलाइन नंबर है जिस पर आप बात करके अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं और अपनी परेशानी से मुक्ति पा सकते हैं। साइबर क्राइम से रिलेटेड किसी भी शिकायत के लिए आप 1930 पर कॉल करके अपनी परेशानी से निजात पा सकते हैं। ये नंबर केंद्रीय गृह मंत्रालय की तरफ से साइबर क्राइम से डील करने के लिए ही जारी किया गया है। ये एक टोल फ्री नंबर है जिस पर बात करने के लिए आपका कोई पैसा नहीं कटेगा। कुछ स्टेट्स जैसे दिल्ली, राजस्थान, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, असम, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में आप इस नंबर पर 24 घंटे में कभी भी कॉल कर सकते हैं और अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इसके अलावा आप बचे हुए सभी स्टेट्स में सुबह छः बजे से लेकर शाम को छः बजे तक हफ्ते के सातों दिन आपको कंप्लेंट रजिस्टर करवाने की सुविधा मिलेगी। कभी भी आप इस टाइम के बीच में फोन कर सकते हैं। दोस्तों, ब्लैकमेलिंग करना और किसी से जबरदस्ती वसूली करना दोनों ही गंभीर अपराध हैं। आजकल साइबर क्राइम की घटनाएं बढ़ती ही जा रही हैं। साइबर अपराधी सोशल मीडिया पर फर्जी आईडी बनाकर महिलाओं और छात्राओं को अपना शिकार बना रहे हैं। आत्मग्लानि और शर्मिंदगी झेलने व पानी नाक से ऊपर चले जाने के बाद ही पीड़ित महिलाएं या लड़कियां शिकायत करने के लिए सामने आती हैं, क्योंकि साइबर अपराधी महिलाओं की फर्जी वीडियो बनाते हैं और फिर उनको वायरल करने की धमकी देते हैं। मासूम लोग बिना किसी गलती के इन दरिंदों के शिकार हो रहे हैं। कितने सारे लोग, महिलाएं और बच्चियां शर्मिंदगी के कारण मौत को गले लगा रही हैं, लेकिन ये अपराधी बाज नहीं आ रहे हैं। मेरी यही सलाह है कि आप ऐसा कुछ होते ही तुरंत शिकायत करिए। अपनी गोपनीयता बनाए रखने के लिए online शिकायत भी कर सकते हैं। मेरा विश्वास मानिए, खाली शिकायत करने से ही 90% अपराधी भाग खड़े होते हैं। आपका डर ही इनकी सबसे बड़ी जीत है, इसलिए शिकायत जरूर करिए। नमस्कार।